जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे दोस्तों जो है विश्व की जितनी भी प्रमुख जल संधियाँ हैं उन सभी जल संधियों को देखेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि जल संधि किसे कहते हैं। तो जल संधि दोस्तों जब दो बड़े जल राशियों को जो है कोई एक पतली सकरी माध्यम से आपस में जोड़ते हैं तो उसे हम लोग जल संधि कहते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि दोनों तरफ देख रहे होंगे कि बड़ी जल राशि है और एक पतली पतली सकली माध्यम से जो है ये आपस में जुड़े हैं, तो इसी को हम लोग जल संधि कहते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं विश्व की जितनी भी जल संधियाँ हैं उन सभी जल संधियों को देखेंगे। तो दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और शेयर भी कर दें। चलिए देखते हैं लिस्ट के बारे में। जितनी भी जल संधियाँ होती हैं उन जल संधियों के बारे में जानेंगे, ठीक है। जल संधि देखेंगे, किन्हें जोड़ती हैं आपस में उन्हें भी देखेंगे और उनकी स्थिति जो है किनके किनके बीच में है इसके बारे में भी हम लोग देखेंगे। तो पहली जल संधि हम लोगों की है मलक्का जल संधि, या जो है अंडमान सागर तथा जो है चीन सागर को जो है आपस में जोड़ती है। यह बात करें तो इसकी स्थिति कहाँ पड़ती है, तो यह मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच में जो है इसकी स्थिति पड़ती है। दूसरा है दोस्तों पाक जल संधि। यह बात करें कहाँ पड़ती है, तो दोस्तों यह आप सभी को पता होगा जो दक्षिण भारत में है, नाम पर मत जाइएगा कि यह पाकिस्तान में होगा। दक्षिण भारत में देखें तो दक्षिण भारत में दोस्तों जो श्रीलंका और जो है प्रायद्वीपीय भारत के बीच में जो है यह जल संधि पाई जाती है, पाक जल संधि, ठीक। इसकी जो है जोड़ती किसे है, तो यह पाक की खाड़ी और दोस्तों जो है बंगाल की खाड़ी को आपस में जोड़ती है। यह किनके किनके बीच में है, तो भारत और श्रीलंका के बीच में है। तीसरा है हम लोगों का सुंडा जल संधि। यह देखें किन्हें जोड़ती है, तो यह जावा सागर और हिंद महासागर को जोड़ती है। कहाँ इसकी स्थिति है, तो यह इंडोनेशिया में जो है इसकी स्थिति है। चौथा है हम लोगों का है युकाटान जल संधि। यह कहाँ पे अवस्थित है और किन्हें जोड़ती है दोस्तों, तो यह मैक्सिको की खाड़ी और कैरेबियन सागर को जो है जोड़ती है। कहाँ पे है, तो किसके किनके किनके बीच में पड़ती है, तो मैक्सिको और क्यूबा के बीच में है पड़ती है दोस्तों। पांचवा है हम लोगों का मेसीना जल संधि, या भूमध्य सागर में पड़ता है, या इटली और सिसिली द्वीप के इटली देश है दोस्तों, प्रायद्वीपीय देश इटली है और सिसिली जो है आपका द्वीप है, तो इन दोनों के बीच में यह मेसीना जल संधि पड़ता है। चलिए अगला देखते हैं, छठवां हम लोगों का है ओरबोटो जल संधि। यह दोस्तों एड्रियाटिक सागर और आयोनियन सागर को जोड़ता है। किनके किनके बीच में है, तो इटली और अल्बेनिया के बीच में यह जो है स्थित है। सातवां है हम लोगों का बाबा अलमांडेव। यह किनको आपस में जोड़ता है दोस्तों, तो यह लाल सागर और अदन की खाड़ी को जोड़ता है। यह किन दो दो देशों के बीच में है दोस्तों, तो यह यमन और जिबूती के बीच में जो है स्थित है। यमन आप सभी को पता होगा, यमन जो है एशिया महाद्वीप का जो है दे, देश है और जिबूती आपका आपका पता होगा कि यह जो है अफ्रीकी महाद्वीप का जो है एक देश है।
चलिए अगला देखते हैं, आठवां है हम लोगों का कुक जल संधि। कुक जल संधि की बात करें तो यह दक्षिणी प्रशांत महासागर में इसकी जो है अवस्थिति है। कहाँ पे? कुक जल संधि दोस्तों दक्षिणी प्रशांत महासागर और तस्मान सागर को जोड़ती है दोस्तों। किसको? तस्मान सागर को जोड़ती है। यह न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड में है दोस्तों। कहाँ पे? न्यूजीलैंड में है। यह उत्तरी न्यूजीलैंड और दक्षिणी न्यू-, न्यूजीलैंड द्वीप के बीच में जो है अवस्थित है कुक जल संधि। यानी अगर यह ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है कि जो है उत्तरी न्यूजीलैंड और जो है दक्षिणी न्यूजीलैंड को अलग करने वाली जल संधि का नाम क्या है, तो कुक जल, कुक जल संधि जो है, है। चलिए अगला देखते हैं, नौवां दोस्तों मोजाम्बिक चैनल, यह हिंद महासागर में है दोस्तों। का किन किन देशों के बीच में है? तो मोजाम्बिक और मालागासी जो है, मालागासी के बीच में है, यह अवस्थित है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, दसवां है हम लोगों का नॉर्थ चैनल, जिसे जो है ब्रिटिश चैनल भी कहते हैं दोस्तों। यह बात करें किनको आपस में जोड़ता है, तो यह आयरिश सागर और अटलांटिक महासागर को आपस में जोड़ता है। किन देशों के बीच में है दोस्तों? तो यह जो है आयरलैंड और इंग्लैंड के बीच में है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, ग्यारहवां हम लोगों का है टॉरेस जल संधि। क्या? टॉरेस जल संधि अगला है, किनको आपस में जोड़ता है? तो अराफुरा सागर एवं पापुआ की खाड़ी को आपस में जोड़ता है। इनकी स्थिति किन दो देशों के बीच में है? तो यह पापुआ न्यू गिनी और जो है ऑस्ट्रेलिया के मध्य इनकी इसकी टॉरेस जल संधि की अवस्थिति देखी जा सकती है। बारहवां है बॉस जल संधि। इसकी बात करें तो यह तस्मान सागर और दक्षिण सागर को दोस्तों आपस में जोड़ता है। इसकी स्थिति कहाँ ब-, स्थिति देखें तो स्थिति जो है तस्मान सागर दोस्तों कहाँ पे है? तस्मान सागर जो है ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में पड़ता है। दक्षिणी सागर की बात करें तो दक्षिणी सागर दोस्तों आपका पड़ेगा, यह जो है जो अंटार्कटिका महाद्वीप है उसके चारों तरफ का जो सागर है उसे दक्षिणी सागर के नाम से भी जानते हैं। इसे पांचवें महासागर की भी संज्ञा दी जाती है दक्षिणी महासागर को। तो आप सभी को पता हो गया होगा कि किनके किनके बीच में है, तो यह तस्मान सागर और दक्षिणी सागर के बीच में है। इसकी स्थिति भी दोस्तों वहीं पे है, यह देशों के बीच में नहीं है, यह जो है सागरों के बीच में है। ठीक है, चलिए अगला हम लोग देखते हैं बेरिंग जल संधि। यह बात करें तो बेरिंग सागर और जो है चुक्ची सागर को आपस में जोड़ता है। किनके बीच में है? तो यह अलास्का और रूस के बीच में जो है अवस्थित है। रूस दोस्तों एशिया महाद्वीप का जो है देश है और अलास्का दोस्तों आपका उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का जो है संयुक्त राज्य अमेरिका का जो है एक स्टेट है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं, अगला जल संधि तो बोनीफेसियो जल संधि है। या दोस्तों भूमध्य सागर में जो है इसकी स्थिति है। ठीक है, या भूमध्य सागर को दोस्तों जो है भूमध्य सागर को जोड़ती है किससे? तो यह जोड़ती है दोस्तों आपका जो काला सागर है उससे जोड़ती है। ठीक है, किनके किनके बीच में है? तो कोर्सिका और सार्डिनिया के बीच में जो है इसकी स्थिति देखी जा सकती है।
चलिए अगला देखते हैं पंद्रहवां नंबर दोस्तों, बास्फोरस जल संधि। यह काला सागर और मरमरा सागर को जो है आपस में जोड़ती है। कहाँ पे इसकी स्थिति है? तो इसकी स्थिति दोस्तों जो है तुर्की में है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है हम लोगों का डरडेनलेज जल संधि। यह मरमरा सागर और एजियन सागर को आपस में जोड़ता है। यह भी दोस्तों जो है तुर्की में है। चलिए अगला देखते हैं सत्रह नंबर हम लोगों का है। सत्रह नंबर डेविस जल संधि है दोस्तों, यह महत्वपूर्ण है। यह बेफिन की खाड़ी एवं अटलांटिक महासागर को आपस में जोड़ता है। इसकी स्थिति की बात करें तो ग्रीनलैंड और कनाडा के बीच में इसकी स्थिति देखी जा सकती है। अठारहवां है हम लोगों का दोस्तों डेनमार्क जल संधि। क्या डेनमार्क जल संधि की बात करें या दोस्तों उत्तरी अटलांट अटलांटिक और एवं आर्कटिक महासागर को आपस में जोड़ता है। किनके बीच में है? तो यह ग्रीनलैंड और आइसलैंड के बीच में जो है इसकी स्थिति है। अगला है उन्नीसवां हम लोगों का है डोवर जल संधि। यह इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को जो है आपस में जोड़ता है। किनके बीच में है? तो इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में इसकी स्थिति है दोस्तों। अगला है हम लोगों का फ्लोरिडा जल संधि। कौन सी? फ्लोरिडा जल संधि है। यह मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को जो है आपस में जोड़ता है। किनके बीच में है? तो यह संयुक्त राज्य अमेरिका और क्यूबा के बीच में इसकी स्थिति देखी जा सकती है। चलिए अगला देखते हैं इक्कीस नंबर हरमुज जल संधि। दोस्तों यह भी महत्वपूर्ण है, परीक्षाओं में पूछा जाता है कि किन को जोड़ता है। तो यह फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को आपस में जोड़ता है। किन दो देशों के बीच में है? तो ओमान और ईरान के बीच में इसकी स्थिति है। चलिए अगला देखते हैं हडसन जल संधि। दोस्तों यह भी महत्वपूर्ण है, परीक्षाओं में लगातार पूछा जाता है। तो यह हडसन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को आपस में जोड़ता है। किस देश में इसकी स्थिति देखी जा सकती है? तो यह कनाडा में जो है स्थित है। अगला है जिब्ला जिब्बा जिब्राल्टर जल संधि। दोस्तों जिब जिब्राल्टर जल संधि यह भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ता है। किन दो देशों के बीच में है? तो ये स्पेन और मोरक्को के बीच में इसकी स्थिति है। अगर इस पर अधिकार की बात करें तो दोस्तों इस पर जो है ब्रिटेन का अधिकार है जिब्राल्टर जल संधि पर, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। अगला हम लोगों का है मैगलन जल संधि। दोस्तों यह जो है आपका जोड़ता है प्रशांत महासागर और दक्षिणी अटलांटिक महासागर को दोस्त जोड़ता है। कहाँ पे पड़ता है? तो दोस्तों दक्षिणी अमेरिका का जो ये द्वीप है, नीचे वाला द्वीप दोस्तों, यहाँ द्वीप को आपस में द्वीपों को काट के जोड़ता है, ठीक है। कहाँ पे इसकी स्थिति दे, देखी जा सकती है? तो चिली में जो है इसकी स्थिति देखी जा सकती है। चलिए अगला देखते हैं। अगला हम लोगों का जल संधि है मक्कासार मकासार जल संधि। यह जावा सागर और सेलीबीज सागर को आपस में जोड़ता है। किस देश में है? तो यह इंडोनेशिया में इसकी स्थिति देखी जा सकती है।
चलिए अगला देखते हैं। अगला है सुगारू जल संधि। यह जापान सागर एवं प्रशांत महासागर को आपस में जोड़ता है। कहाँ इसकी स्थिति है? तो यह जापान में इसकी स्थिति है। किन जापान दोस्तों चार चार द्वीपों पे जो है स्थित है। वैसे तो कई सारे द्वीप हैं, लेकिन चार इसके महत्वपूर्ण द्वीप हैं, जैसे होकाइडो हो गया, होन्शू हो गया, शिकोकू हो गया और क्यूशू हो गया। इसके जो है चार महत्वपूर्ण जो है द्वीप हैं। तो यहाँ की जल संधि सुगारू जल संधि जो है आपका होकाइडो और होन्शू द्वीप के बीच में जो है पड़ता है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। सत्ताईसवां नंबर है दोस्तों हम लोगों का तातार जल संधि। यह जापान सागर और जो है अखोस्ट सागर को आपस में जोड़ता है। कहाँ पे है? तो यह रूस में जो है स्थित है। यह पूर्वी रूस एवं सखालिन द्वीप के बीच में जो है इसकी स्थिति है। चलिए अगला देखते हैं। अगला जल संधि है उन अट्ठाईस नंबर फोवेक्स जल संधि। यह जो है दक्षिणी प्रशांत महासागर में इसकी अवस्थिति है। यह न्यूजीलैंड में जो है स्थित है दोस्तों। यह दक्षिणी द्वीप और स्टीवार्ट द्वीप के बीच में स्थित है, यानी न्यूजीलैंड का जो दक्षिणी द्वीप है और जो है स्टीवार्ट द्वीप है उसके बीच जो है इसकी स्थिति है। अगला जल संधि है उनतीस नंबर दोस्तों फार्मोसा जल संधि। यह दक्षिणी चीन सागर और पूर्वी चीन सागर को आपस में जोड़ता है। किन दो देशों के बीच में है? तो यह चीन और ताइवान जो है देशों के बीच में अवस्थिति है। ठीक है, तो यह था दोस्तों हमारा जो है द्वीपों से संबंधित महत्वपूर्ण वीडियो। इस वीडियो के अंतर्गत हम लोगों ने उनतीस जो है उनतीस जल जल संधि को देखा। इससे ज़्यादा इतना यदि आप लोग रट लेते हैं तो आपको किसी परीक्षा में भी टेंशन लेने की दिक्कत नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, तो thank you दोस्तों, धन्यवाद।